नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए झटपट बनने वाली जो है वो lauki और Shimla mirch ki sabji लेकर आई हूँ। बहुत ही इजी सी सब्ज़ी है, बहुत ही आम सब्ज़ी है, सबके घरों में lauki बनती ही है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है, please subscribe my channel and press the bell icon. और सबसे पहले मैंने जो है वो कढ़ाई में एक चम्मच के करीब सरसों का तेल गर्म कर लिया है। और जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम उसमें डाल रहे हैं लहसुन। बिल्कुल बारीक नहीं काटने हैं, थोड़े से मोटे मोटे ही कटे हुए लहसुन हैं, तो वो हम यहाँ पर इसको डाल देंगे और इसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। लहसुन का जो है फ्लेवर पूरी तरह से तेल में आ जाना चाहिए तो ही सब्ज़ी में टेस्ट आएगा। यहाँ देखिए लहसुन जो है वो बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं। तो अब हम जो है इसमें अब हम एक बड़ा प्याज बिल्कुल लंबा लंबा कटा हुआ जो है वो हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। तो इसको हम प्याज को थोड़ा सा फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तब हम यहाँ पर एक हरी मिर्च काट कर डाल रहे हैं और साथ ही में हम यहाँ पर अब ऐड करेंगे Shimla mirch. Shimla mirch जो है उसके भी बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़े नहीं करने हैं, थोड़े से बड़े बड़े ही काटने हैं। तो हम यहाँ पर Shimla mirch को ऐड कर देंगे। याद रखिए Shimla mirch की क्वांटिटी जो है वो lauki के क्वांटिटी जितनी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी lauki एक बड़ी lauki आपने ली है तो उसमें या एक छोटी Shimla mirch काफ़ी है, उसी से ही जो है वो lauki में बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। तो Shimla mirch को थोड़ा सा पकाने के बाद फिर हम इसमें ऐड कर रहे हैं lauki. यहाँ पर मैंने एक lauki थी जिसको मैंने पतला पतला लंबा काट लिया है। तो इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक स्वाद के अनुसार हम डाल रहे हैं और हल्दी। सिर्फ नमक और हल्दी ही हम यहाँ पर ऐड करेंगे। नमक और हल्दी जो है वो हमारी सब्ज़ी को जल्दी पकाने में हेल्प करेगी, क्योंकि lauki जो है वो पानी छोड़ती है। अगर आप नमक ऐड करेंगे तो lauki अच्छे से सारा पानी छोड़ देगी, और हल्दी इसलिए ताकि lauki में एक अच्छा सा कलर आ सके। तो इसको अब हम धीमी आंच पर थोड़ी देर पकने देंगे। तो अब हमारे यहाँ पर सब्ज़ी देखिए पककर तैयार है। मैंने कम से कम पाँच से सात मिनट जो है इसे धीमी आंच पर पकाया है। और आप देखिए जो सब्ज़ी है उसका पानी बिल्कुल सूख चुका है। तो अब यहाँ पर हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। यहाँ पे मैंने दो medium साइज़ टमाटर जो थे उनको काट के इसमें ऐड किया है और बाकी के जो मसाले हैं वो भी हम इसी में ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ धनिया पाउडर। यहाँ पे मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है और लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। याद रखिए आपने एक हरी मिर्ची भी डाली, अगर हरी मिर्ची तेज है तो लाल मिर्च थोड़ा कम ही डालें। फिर हम साथ में यहाँ पर डाल रहे हैं अदरक। अदरक जो है वो घिसकर हमें इसमें डालना है। मैंने अदरक पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि अदरक जो है वो थोड़ा सा कड़वा टेस्ट दे सकता था, इसलिए अदरक जो है हम लास्ट में ऐड करेंगे। और अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम फिर ढक्कन लगाकर पाँच मिनट और थोड़ा सा पकने देंगे। तो अब यहाँ पर मैं इसको ढक्कन लगा देती हूँ और फिर हम इसको पाँच मिनट और पकने देते हैं।
तो यहाँ पे अब हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। मसाले सारे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं, पक चुके हैं और देखिए कहीं पर भी पानी नहीं है सब्ज़ी में। तो कितनी आसानी से lauki और Shimla mirch ki sabji फटाफट से हमने बना ली है। तो इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए और इस तरह से lauki ki sabji ज़रूर बना के देखिए, टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आएगा। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये सब्ज़ी जो है वो कैसी लगी। और अगर आपको ये सब्ज़ी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, share करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो subscribe करना मत भूलिए ताकि आपको ऐसे ही नई नई recipes और किचन टिप्स सीखने को मिल सके। तो मैं अगली बार फिर हाजिर होती हूँ एक नए जायके के साथ, कुछ नए स्वाद के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।